नमस्कार दोस्तों, Study ADDA के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। देखिए, I am also verified educator Unacademy, तो आप मुझे Unacademy पे Follow कर सकते हैं। आप Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके वहां पे हेमंत मिश्रा सर्च कीजिए, आपको मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी। वहां पे मैं एसएससी और railway EXAM के लिए पूरा एक एक जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए, एक एक क्वेश्चन लेके पूरा डिटेल एनालिसिस किया हूँ। आपको एक एक ऑप्शन का मीनिंग वहां पे समझाया गया है, तो वहां पे जाइए, आप लर्निंग ऐप डाउनलोड कीजिए और वहां पे आप मुझे Follow कीजिए।
देखिए, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके इस बेल आइकॉन पे Click कर दीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलने लगे। अगर उसके बाद में न मिले तो आप हमारा कोई भी चार से पांच वीडियो देख के उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कर दीजिए, तो सभी वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपको मिलने लगेगा। ये हमारी प्लेलिस्ट है। देखिए, अगर आप railway की तैयारी करते हैं तो मैथ के, biology, physics, chemistry, reasoning, railway का लाइव टेस्ट, आपको हर चीज़ मिल जाएगी। बायोलॉजी का एमसीक्यू, तो हमारा प्लेलिस्ट जरूर चेक करें। साथ में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप का लिंक है, उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन पे चलते हैं।
हेलो फ्रेंड, तो देखिए railway EXAM के लिए जो है हम लोग मैथ का डीआई देखेंगे। डीआई से आपको एक क्वेश्चन जरूर मिलना है, तो हर अलग-अलग टाइप का डीआई जो है हम लोग अलग-अलग लेसन के अंदर देखेंगे। आज जो है हम कुछ इस तरह का क्वेश्चन देखेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या है कि नीचे दिए गए वृत्त चित्र में एक विद्यार्थी द्वारा पांच विभिन्न विषयों में प्राप्तांक को प्रदर्शित किया गया है। सभी विषयों के कुल अधिकतम अंक 560 हों, तो इन समकों के आधार पर निम्न अंकित प्रश्नों के ठीक उत्तर दीजिए। अब इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए हम एक कॉन्सेप्ट समझते हैं। जैसे ये सर्कल है तो ये पूरा कितने डिग्री होगा, 360 डिग्री होगा, ठीक है। और ये जो डिग्री है आपस में कितने परसेंट के बराबर होगा, पूरे के पूरे 100% के बराबर होगा। तो अगर हम कहें कि आप हमें एक डिग्री का मान बताओ, तो एक डिग्री का मान कितना होगा, 100 बटे तीन सौ साठ। अब अगर इसको आप काटोगे तो आपका कितना आएगा, पांच बटे अठारह। मतलब हम ये कह सकते हैं कि एक डिग्री को परसेंट में बदलने के लिए हमें पांच बटे अठारह से गुणा करना पड़ेगा कहीं भी। ओके, तो अब ये कॉन्सेप्ट अगर आपको याद है तो आपको कोई भी क्वेश्चन करने में बहुत ही आसानी हो जाती है। जैसे देखिए कैसे करते हैं, क्वेश्चन पे चलते हैं। पहला क्वेश्चन है कि किसी विषय में विद्यार्थी ने, किस विषय में विद्यार्थी ने कुल अंक के 17.5% अंक प्राप्त किए हैं। तो एक बात और समझ लीजिए, जब हम एक डिग्री से परसेंट में बदलते हैं तो पाँच बटे अट्ठानवे से अट्ठारह से गुणा करते हैं, लेकिन अगर परसेंट से हमें डिग्री में चेंज करना हो तो अट्ठारह बटे पाँच से गुणा करेंगे, उल्टा हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे यही पूछा है किस विषय में विद्यार्थी ने कुल अंक के 17.5% अंक प्राप्त किए, मीन्स 17.5% में अठारह बटे पाँच से गुणा कर दीजिए तो हमें डिग्री में आ जाएगा और डिग्री में हमें सभी वैल्यू पता है। देखिए कैसे, पाँच तिया पंद्रह और ये कितना हो जाएगा तीन दशमलव पाँच, ठीक है, पाँच तिया पंद्रह, दो सत्रह पच्चीस हुआ, दशमलव यहाँ पे लगाएंगे पचवा पच्चीस, ठीक है। अठारह पच्चीस कितना होता है नब्बे, जीरो हासिल लगा नौ, अठारह तिया कितना होता है चौवन, और चौवन नौ कितना होगा चौवन छः साठ तीन तिरसठ, मीन्स कितनी डिग्री आ गई तिरसठ। तो तिरसठ डिग्री देखिए किसका है, अंग्रेजी का, तो इसका सही आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर फोर हमारा सही हो जाएगा। अंग्रेजी विषय में विद्यार्थी ने कुल अंकों के 17.5% अंक प्राप्त किए। आपको अलग से पहले डिग्री को परसेंटेज में चेंज करो फिर 560 का निकालो, ऐसा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं और क्लियर होगी बात। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गणित, अंग्रेजी तथा हिंदी में प्राप्त कुल अंक सामाजिक विज्ञान तथा सामाजिक विज्ञान, सामाजिक ज्ञान तथा सामाजिक विज्ञान में प्राप्त अंकों से कितने प्रतिशत अधिक है। तो देखिए गणित, अंग्रेजी और क्या हिंदी, इन तीनों को यहीं पे आप जोड़ दो। देखिए तीन एक चार हो गया आपका, और ये कितना हुआ नौ आठ सत्रह छह तेईस, दो सौ चौंतीस डिग्री, ठीक है। डिफरेंस किसमें से पूछा है, सामाजिक ज्ञान तथा सामाजिक विज्ञान। सामाजिक ज्ञान और सामाजिक विज्ञान जोड़ते हैं चार दो छह और सात तीन दस दो बारह, एक सौ छब्बीस। क्या पूछा है, गणित, अंग्रेजी तथा हिंदी में प्राप्त कुल अंक सामाजिक ज्ञान तथा सामाजिक विज्ञान में प्राप्त अंकों से कितने प्रतिशत अधिक है। तो ये देखिए, ये जो है कितने प्रतिशत अधिक है, ध्यान से देखिए दो सौ चौंतीस एक सौ छब्बीस से कितना अधिक है पहले आप ये पता कीजिए। तो 126 में अगर 100 जोड़ते हैं तो 226 हो जाएगा और 226 30 4 34 में कितना हो गया आपका 108। अगर आप 234 में से 126 घटाएंगे तो कितना बचेगा, देखिए 14 में से 6 गया 8 हो गया आपका, 2 में से 2 गया 0, 108 ही तो बचेगा। मतलब 108 अंक अधिक है। तो परसेंटेज कैसे निकालते हैं, जितना अंक अधिक हो बटा जिस पे बेस पे निकालना हो। तो हमें किस पे निकालना है, सामाजिक ज्ञान तथा सामाजिक विज्ञान में प्राप्त अंकों से कितना प्रतिशत अधिक है। तो 126 गुणे 100, अब इसको हम सॉल्व कर देंगे, 108 गुणे 100 बटे 126 बस हमें कुछ और नहीं निकालना है। ये इसको हम काटते हैं, देखिए कितना कटता है, कैसे कटता है। ये तीन से कट जाएगा, तीन त्रिक का नौ, तीन छक अट्ठारह, तीन चौक के बारह, तीन दूना छः। अभी भी तीन से कटेगा, ये बारह हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका चौदह, तीन एकम तीन, तीन चौक के बारह, ठीक है। अब ये दो से कट जाएगा, दो छक बारह, दो सते चौदह, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, छह सौ बटे सात। अब अगर ध्यान से देखें तो ये आंसर तो हमारा कैंसिल हो गया, हमारे पास सात सात के तीन बचे हैं, तो गुणा करके देख लेते हैं छह सौ किस में आएगा। अगर ऑप्शन थ्री देखिए आप, एक मिनट मैं रेड कलर ले लेता हूँ। अगर ऑप्शन थर्ड को देखें तो सात पचे पैंतीस, तीन अड़तीस, छह सौ कभी नहीं आएगा, ये गलत, ठीक है। ऑप्शन वन देखिए, सात पचे पैंतीस और पैंतीस पाँच चालीस एक इकतालीस, ये भी नहीं आएगा, ये आ सकता है। देखिए सात पचे सात पचे पैंतीस, पाँच चालीस को जीरो हासिल लगा चार और आठ सत्ते छप्पन चार साठ, तो छह सौ बटे सात मीन्स आंसर नंबर दो जो है आपका सही हो जाएगा। ओके, आई होप अगर आपको ये चीजें समझ में आ रही हैं तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, जिससे हमें पता चले कि ये सीरीज कंटिन्यू करनी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस विषय में विद्यार्थी ने 140 अंक प्राप्त किए। यहाँ पे 140 अंक दिया है, तो पहले हम परसेंटेज प्राप्त कर लेते हैं कि 140 अंक कितना परसेंट है। किसका प्राप्त करना होगा हमें, 560 का। तो 140 बटे 560 गुणे 100, इसको अगर आप काटते हैं तो कितना आएगा, चौदह चौक छप्पन, ये 25% आ गया आपका, ठीक है। अब 25% को हमें किस में चेंज करना है, डिग्री में। तो गुणा किससे करेंगे, अट्ठारह बटे पाँच से, तो पचास पच्चीस, अट्ठारह पचे नब्बे, तो नब्बे डिग्री किसका है, गणित का। गणित का कितना, 90 डिग्री। तो ऑप्शन नंबर वन जो है आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे देखिए हिंदी में कुल अंकों का कितना प्रतिशत प्राप्त किया। तो इसको करने के लिए पहले सबसे पहले हम हिंदी को, हिंदी हमारा कितना है 81 डिग्री, इसको हम किस में कन्वर्ट कर लेंगे, परसेंटेज में। तो डिग्री से परसेंट में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, पाँच बटे अठारह से गुना करना पड़ता है। तो देखिए कैसे कटेगा, ये दो से कट, तीन से कटेगा आपका, तीन दूना छः और छः दो आठ, तीन सते इक्कीस, और ये तीन छक अट्ठारह हो गया, ठीक है। अब तीन नवा कितना होता है हमारा, सत्ताईस होता है, तीन दूना छः, ठीक है। तो ये कितना आ गया, नौ पचे पैंतालीस बटे दो परसेंटेज आ गया हमारा। तो अब 560 का पैंतालीस बटे दो परसेंट कितना होगा, तो पैंतालीस बटे दो गुणे सौ कर देंगे। इसको काट देते, देखिए यहाँ कट गया, ये दो दूना चार, दो अट्ठे सोलह, अट्ठाईस दूना छप्पन होता है, ये कट गया, पाँच नवा पैंतालीस, पाँच दूना दस, ठीक है। अभी ये एक बार और कटेगा, दो एक दो, दो चौके आठ, चौदह नवा कितना होता है, नौ चौक छत्तीस को छः हासिल लगा तीन, नौ एकम नौ तीन बारह। ऑप्शन नंबर कौन सा दिख रहा है, ऑप्शन नंबर थ्री दिख रहा है, एक सौ छब्बीस। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, एक सौ छब्बीस।
और ये शायद लास्ट क्वेश्चन है कि अंग्रेजी में कुल अंकों का कितना प्रतिशत प्राप्त किया। बस ये तो सिंपल है, तिरसठ डिग्री प्राप्त किया। डिग्री से परसेंट में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटा अट्ठारह से गुना करते हैं। ये देखिए तीन दूना छः, तीन एकम तीन, तीन छक अठारह, इक्कीस बटा छः हो गया। और अभी तीन सते इक्कीस, तीन दूना छः, सात पचे पैंतीस बटा दो। देखिए ये यहाँ पे गलत क्वेश्चन लिखा गया, कितना प्रतिशत प्राप्त किया ये नहीं है क्वेश्चन, कितने कुल अंक प्राप्त किए, ठीक है। तो जब हमें यहाँ पे पता चल गया कि इसने पैंतीस बटे दो प्रतिशत प्राप्त किए, तो 560 का पैंतीस बटा दो परसेंट कितना होता है हमने निकाल लिया, तो हमारी वैल्यू आ गई 98, मीन्स ऑप्शन नंबर चार जो है आपका सही हो जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। डीआई का एक पार्ट आपका कंप्लीट हो गया, एक टाइप की डीआई हो गई, टोटल पांच टाइप की डीआई मतलब छह लेसन बनेंगे। तो अगर लेसन आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके हमें बताइएगा कि कैसा लगा या ये कंटिन्यू करना है कि नहीं करना है, और पॉसिबल हो तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you everyone.